18 जन्वरी को जंतर मंतर पर विनेश फोगाट साक्षी मलिक के साथ बजरंग पुरिया ने धर्ना शुरू किया आरोप लगाया कि WFI के अत्यक्ष ब्रजबूशन चरन सिंग ने महिला पहलवानों का यौन सोशन किया है 21 जन्वरी को विबात बढ़ने के बाद केंदरी खेल मंतरी अनुराप ठाकुर ने पहलवानों से मुलाकात कर कमेटी बनाई लेकिन कमेटे की रिपोर्ट आस तक सारुजनिक नहीं की गई 23 अप्रेल को पहलवान फिर जंतर मंतर पर धरने पर बैट गए उन्होंने कहा कि जब तक प्रजबूशन की गिरफतारी नहीं होती धरना जारी रहेगा 28 अप्रेल को पहलवानों की याचिका की सुनवाई में सुप्रीम कोल्ट की आदेश पर दिल्ली पुलिस ने प्रेजबूशन पर छेड़ चार और पॉसको एक्ट में दो एफाई आर दर्च की तीन माई की रात को पहलवानों और पुलिस करीमों की जंतर मंतर पर जड़प हो गई जड़प में पहलवान राकेश यादव और विनेश फोगाट के भाई दुश्यंत और पांच पुलिस वाले घायल हुए साथ माई को जंतर मंतर पर हर्याना यूपी और राजस्थान और पंजाब की खापों की महा पंचायत हुई इसमें प्रजबूशन की गिरफतारी के लिए कि इंदर सरकार को 15 दिनों का अल्टिमेटम दिया गया 21 माई को फिर महा पंचायत हुई और इंडिया गेट पर केंडल मार्ज और 28 माई को नए संसद्धोन पर मैला महा पंचायत करने का फैसला लिया गया 26 माई को पहलवानों ने प्रेस कॉनफरेंस कर बताया कि 28 माई को वो धरना इस्थल से नए संसद्धोन तक पैदल मार्ज करेंगे 28 माई को पहलवानों ने नए संसद्ध के सामने महा पंचायत के लिए जाने की कोशिश की तो पुलिस ने उन्हें हिरासत में ले लिया 29 माई को सारा दिन पहलवान घर पर रहे और मेडल गंगा में बहाने और इंडिया गेट पर आमरण अंजन का उन्होंने फैसला किया 30 माई को पहलवान हरिद्वार की हर्गी पॉड़ी में मेडल बहाने आये जहां किसान नेता नरेश टिकैट के मनाने पर सरकार को पास दिन का इडिमेटम दे कर उन्होंने अपना फैसला टाल दिया 31 माई को न्यूज अजनसी ए नाई के सूत्रों के हवाले से दावा किया गया कि दिल्ली पुलिस के पास ब्रजबूशन की गिरफतारी लायक सबूत नहीं है इस पर दिल्ली पुलिस ने टूइट करके इसका खंडन किया और कहाँ जाज जारी है लेकिन बात में दिल्ली पुलिस ने अपना टूइट डिलीट कर दिया दो जून को कुरुशेत्र में महा पंचायत हुई इसमें नौ जून तक ब्रजबूशन को गिरफतार करने के लिए अल्टीमेटम दिया गया तीन जून को दिल्ली पुलिस को इस मामले में चार गवाब मिले जिन्होंने ब्रजबूशन पर लगे आरोपों की पुस्टी की है इनमें एक एक ओलम्पियन, कॉमन विट्ट गोल्ड मेडलिस्ट, इंटरनेशनल लेफरी और स्टेट लेवल को शामिल चार जून को सोनीपत में सर्व समाज पंचायत हुई, जिसमें बजरंग पुनिया ने कहा, अभी कोई फैस्ता ना ले, हम जल्द एक संयुत महा पंचायत बुलाएंगे आज यानी 5 जून को पहलवान, रेलवे में अपनी नौकरी में वापस लौट गए हैं, हलांकि उन्होंने कहा है, कि आंदोलन अभी भी चलता रहेगा